जय हिंद दोस्तों, इस बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो में हम इंडियन ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कवर करेंगे। और इस वीडियो का पर्पस ये है कि हमने जिस तरीके से Physical Geography को कवर किया है, सबसे पहले NCERT के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हमने कवर किए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया। इसके बाद Expected Questions Series के माध्यम से हमने, अ, क्वेश्चंस को देखा, उसकी प्रैक्टिस करी। इसी तरीके से हम इंडियन ज्योग्राफी के साथ भी करने वाले हैं, बट फिलहाल हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे और NCERTs को भी वन बाय वन कवर करेंगे। तो इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, लेकिन क्वेश्चन आपको पहले खुद से ट्राई करना है वीडियो पोस्ट करके, इसके बाद एक्सप्लेनेशन सुननी है। और ये जो चीज़ें इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन और पूरी क्वेश्चन, इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। Telegram Channel से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो डिस-, टेल-, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से जा करके आप जुड़ सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा पहला क्वेश्चन है। पेयर्स आपको दिए गए हैं लोकल विंड्स के और फीचर्स के आधार पर आपको मैच करना है। सो, पहला देखिए मैंगो सावर है। मैंगो सावर का फीचर ये बताया जा रहा है पोस्ट मानसून सावर है, जो कि उत्तर प्रदेश में फेमस है। दूसरा देखिए लू के बारे में बात की जा रही है कि लू एक लोकलाइज्ड थंडर स्टॉर्म है जो कि हॉट समर में देखने को मिलता है नॉर्दर्न प्लेन्स में। तीसरा काल बैसाखी के बारे में कहा जा रहा है कि ये इवनिंग का थंडर स्टॉर्म है जिसमें टोरेंशियल, टोरेंशियल का मतलब बहुत ज़्यादा बारिश, अ, बहुत कम टाइम में, ओके, और ये बंगाल में देखने को मिलती है। और ऑप्शंस मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये चार ऑप्शंस हैं, बताना है आपको इनमें से कौन सा जो पेयर है वो करेक्ट है। सो उम्मीद है आपने इस क्वेश्चन का आंसर कर लिया होगा। आइए एक्सप्लेनेशन पहले समझते हैं। देखिए पहला पेयर यहाँ पे गलत है। मैंगो सावर की बात करें तो ये लोकल विंड्स है और ये समर सीजन के टाइम पे देखने को मिलेंगे और प्री मानसून सावर के रूप में ये देखने को मिलते हैं। किन स्टेट में? तो केरल और कर्नाटक राज्यों में। इससे क्या होती है, मैंगो की ईयरली राइपनिंग देखने को मिलती है, तो इस वजह से आम्र वर्षा यानी मैंगो सावर कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जब ये लोकल विंड्स समर सीजन और प्री मानसून सावर में, सावर के रूप में देखने को मिलती है तो उस टाइम पे जो आम है वो समय से थोड़े पहले पकते हैं, तो इस वजह से ईयरली राइपनिंग देखने को मिलती है। तो ध्यान रखिएगा इस फिनोमिना को। पेयर टू की बात करें तो देखिए ये भी गलत है। लू को थंडर स्टॉर्म से एसोसिएट किया गया, बिल्कुल गलत है। लू एक लोकल आफ्टरनून डस्ट स्टॉर्म के रूप में देखने को मिलेगा समर सीजन में, और नॉर्दर्न इंडियन के टाइम पे हॉट और ड्राई विंड जो चलती हैं नॉर्दर्न इंडियन प्लेन में, वही लू कहलाती हैं। और पता ही है आपको लू से क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। देखिए काल बैसाखी की अगर बात करें, बहुत सारे नाम हैं, नॉर्वेस्टर्स हैं, बारदोली सीरा है, ये जो है ये लोकलाइज थंडर स्टॉर्म होते हैं। थंडर स्टॉर्म की हम बात कर रहे हैं जिनमें वॉयलेंट विंड देखने को मिलेगी, टोरेंशियल डाउनपोर, डाउनपोर वगैरह देखने को मिलेंगे। और बंगाल, वेस्ट बंगाल में अगर हम देखें तो इन स्टॉर्म्स को काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है।
और वैसे भी काल का मतलब आपको पता है ominous, something which is not good at all. तो ये देखिए फिर मैच करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या कह दिया गया था, उत्तर प्रदेश की बात की गई थी, गलत है। लूक में अगर हम देखें तो थंडर स्टॉर्म बिल्कुल गलत है। काल बैसाखी की बात करें, हाँ ये सही है, इवनिंग थंडर स्टॉर्म टोरेंशियल डाउनपोर के रूप में। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा फिर, ऑप्शन सी थ्री ओनली। आगे बढ़ते हैं, अभी तो ढेर सारे सवाल हैं। देखिए अरेबियन सी में आपको बताना है कि कौन कौन सी नदियाँ गिरती हैं। ऐसे सवाल बहुत बार एग्जाम से पूछे जाते हैं, आपने ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा। और अगर आप मैप से इन चीज़ों को कवर करेंगे तो काफ़ी आसानी से ऐसे क्वेश्चन आप कर सकते हैं। देखिए अगर आपने अच्छी तैयारी की है तो इन नदियों का बहुत बार आपने नाम सुना होगा। माही नदी है, वैगाई नदी है, लूनी नदी है और चौथा मांडोवी या मांडवी नदी भी कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको one and three only, two and four only, one and four, one three and four. तो अगर आपको पता है कि रिवर की डायरेक्शन कौन सी है, ईस्ट टू वेस्ट फ्लो करी या वेस्ट टू ईस्ट, तो काफ़ी आसानी से फिर आप ऐसे क्वेश्चन कवर कर सकते हैं। तो देखिए अगर स्टेटमेंट वन की बात करें तो जो माही नदी है ये विंध्या के नॉर्दर्न स्लोप से निकलती है। अभी मैं फिलहाल मैप नहीं कवर कर रहा हूँ बिकॉज ये हम इंडियन ज्योग्राफी के टाइम में एक एक चीज़ें बहुत ही बारीकी से देखेंगे। हमारा उद्देश्य फिलहाल ये है कि काफ़ी तेज़ी से आपका रिवीजन हो जाए, बिकॉज इतने कम टाइम में सारी चीज़ें हम पढ़ नहीं सकते, बट डेफिनेटली उनका रिवीजन अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए माही नदी की अगर बात करें तो ये विंध्या, विंध्या आपने सुना होगा, विंध्या माउंटेन्स का एमपी में नॉर्दर्न स्लोप से ये निकलती हैं और मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात इन राज्यों में फ्लो करती हैं। इसके बाद ये ड्रेन कर जाती है अरेबियन सी में, किस सी के थ्रू, तो गल्फ ऑफ खंबात के थ्रू। स्टेटमेंट टू की अगर बात करें, देखिए वेगाई नदी जो है ये बे ऑफ बंगाल में गिरती है। ये मैप में अगर आप देखेंगे तो ये तमिलनाडु के पास देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये माइनर पेनिनसुलर रिवर है, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है। तो ये अगर आपको डायरेक्शन पता है तो फिर आसानी से आप समझ जाएंगे ये यहाँ पे श्रीलंका है और ये बे ऑफ बंगाल। आगे देखिए स्टेटमेंट थ्री की बात करते हैं। Luni is the only major river in arid region of western Rajasthan. Western Rajasthan में बहुत ही मेजर रिवर अगर देखें तो कम ही है, जिसमें से एक लूनी काफ़ी फेमस है और अरावली से ये निकलती हैं, रन ऑफ कच्छ में ड्रेन कर जाती है। ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछते हैं कि लूनी नदी Rann of Kutch, Rann of Kutch में ड्रेन करती है। बेसिकली ये अरेबियन सी तक जा ही नहीं पाती बिकॉज एरिया जो है वो दलदली है, इस वजह से नदी जो है ये रन ऑफ कच्छ में ही ड्रेन कर जाती है। स्टेटमेंट फोर की बात करें तो मांडवी और जुआरी ये दो गोवा की फेमस नदियां हैं। असल में आप पढ़ेंगे इंडियन रिवर सिस्टम तो इन्हीं दो नदियों के नाम मुख्यतः पढ़ेंगे गोवा में। तो इसमें से जो मांडवी है ये ऑब्वियसली वेस्टर्न फ्लोइंग है, यानी ये है अरेबियन सी। तो अरेबियन सी में मांडवी और जुआरी नदियां गिरती हैं। तो देखते हैं फिर वैगाई नदी हमने देखा बे ऑफ बंगाल में गिरती है। ये देखिए ये है इसकी लोकेशन। ये तो मैं काफ़ी बड़ा बनाया है मैंने ताकि आपको समझ में आए, बट ये है काफ़ी छोटी रिवर अगर हम मैप में आप कंपेयर करें बाकी रिवर के साथ तो। तो टू को हम एलिमिनेट करते हैं सबसे पहले, तो ये हमारा ऑप्शन चला जाता है। इसके बाद लूनी की बात करें तो लूनी हमने देखा कि लूनी भी नहीं है, तो लूनी को भी आप हटाएंगे, एक ही ऑप्शन बचेगा फिर ऑप्शन सी जो कि हमारा सही आंसर है, वन एंड फोर यानी माही और मंडोवी।
मुझे पता है इसमें बहुत लोगों ने लूनी नदी के कारण गलतियां की होंगी। आगे बढ़ते हैं। देखिए नदियों के नाम दिए गए हैं और सहायक नदियों के बारे में आपको बताना है। पहला है गंगा सोन। क्या गंगा सोन की, क्या जो सोन है ये गंगा की सहायक नदी है? दूसरा यमुना चंबल, तीसरा है भीमा, क्या गोदावरी की सहायक नदी, और चौथा पेन्नार, क्या कृष्णा की सहायक नदी है। करेक्ट, करेक्टली मैच पेयर आपको बताना है। ये देखिए दोबारा, नाउ आंसर करिए। ठीक है, तो हम आंसर की ओर बढ़ते हैं। देखिए पेयर वन जो ये करेक्ट है, यानी जो सोन है ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है और मैंने आपको बताया है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार कंफ्यूज किया जाता है यमुना के साथ, तो आपको ध्यान रखना है कि सोन जो है ये गंगा की सहायक नदी है, ना कि यमुना की। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक हिल से, और गंगा में मर्ज करती है पटना बिहार में जाकर के। कैमूर हिल के अलोंग ये फ्लो करती है और बहुत सारे राज्य एम पी, यूपी, झारखंड और बिहार में फ्लो करती है सोन नदी। पेयर टू की बात करें तो चंबल, जैसा कि आपको पता है, यमुना की सहायक नदी है। ठीक है, इन चीज़ों को मैं मैप से एक बार क्विकली कवर करवा देता हूँ। देखिए गंगा रिवर सिस्टम को कवर करते हैं। सिर्फ अभी फ़िलहाल हम अपने क्वेश्चन तक ही सीमित रहेंगे, बट इन चीज़ों पर हम डिटेल डिस्कशन डेफिनेटली करने वाले हैं। देखिए यमुना नदी की बात करें तो बेतवा सहायक नदी है। तो सोन नदी की बात करें तो ये देखिए, ये सोन नदी गंगा रिवर से आकर के मिलती है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। चंबल का नाम ध्यान रखिएगा, चंबल यमुना की सहायक है। देखिए ये चंबल है। नाउ आगे देखिए तो चंबल यमुना की सहायक नदी है और जानापाव हिल से निकलती है विंध्यन रेंज में। कौन? चंबल रिवर। और यमुना से कहाँ मिलती है? तो यूपी का डिस्ट्रिक्ट है इटावा, वहाँ पर। पेयर थ्री की अगर बात करें तो देखिए जो भीमा रिवर है ये मेजर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कृष्णा नदी की। तो कृष्णा नदी की सहायक है भीमा नदी। अगर आपने महाभारत अच्छे से देखी है समझी है तो एसोसिएट करके आप याद रख लेंगे, भीम और कृष्णा दोनों ही दोनों ही पात्र हैं महाभारत के, भगवान कृष्ण भी और भीम भी। देखिए ये कहाँ पे फ्लो करती हैं तो महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, तेलंगाना में, इन स्टेट में भीमा रिवर फ्लो करती हैं। इसके बाद ये कृष्णा नदी से जाकर के मिल जाती हैं। और इसके बाद भीमा शंकर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है महाराष्ट्र में, इससे भी पास करती हैं भीमा रिवर। पेयर फोर की बात करें, देखिए पेन्नार रिवर अपने आप में एक डिफरेंट रिवर है और ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर है साउथ इंडिया की। नंदी हिल से निकलती हैं कर्नाटक के चिकबल्लापुर डिस्ट्रिक्ट से और ये कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के स्टेट्स में फ्लो करती हैं। इसके बाद फाइनली बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं। तो गंगा की गंगा की सहायक नदी कौन है? सोन, सोन सहायक नदी है। इसके बाद चंबल की बात करें तो चंबल भी सहायक नदी है यमुना की। भीमा हमने देखा ये कृष्णा की है, राइट। और पेन्नार तो एक डिफरेंट रिवर है। तो थर्ड और फोर यहाँ पे गलत है।
तो सही आंसर फिर हमारा क्या होगा? ऑप्शन ए होगा। आगे बढ़ते हैं, ये बेहद आसान सवाल है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपको बताना है किन राज्यों से गुजरती हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मणिपुर, बिहार। और ये हैं आपके options one and two, one three and four, two and four और वन टू थ्री फोर। तो ध्यान से ऑब्जर्व करिए और इन चीज़ों के लिए कोई ट्रिक वगैरह नहीं होना चाहिए, बिकॉज ये मैप में काफ़ी अच्छे से आपको ध्यान होना चाहिए, बार बार एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की अगर बात करें तो किन राज्यों में? आठ राज्यों में, राइट। गुजरात है, राजस्थान है, एमपी है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, वेस्ट बंगाल है, त्रिपुरा है, मिजोरम है। जब मैं इन स्टेट्स के नाम ले रहा हूँ तो आपको ये मैप याद आ जाना चाहिए कि किस तरीके से ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इन आठ राज्यों से गुजरती है। इसमें मणिपुर नहीं है, मिजोरम है। वो आप मैप देखेंगे तो काफ़ी आसानी से इन चीज़ों को रिलेट कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए सॉइल्स के बारे में दिया गया और आपको बताना है कि किस चीज़ की कल्टीवेशन के लिए सबसे ज़्यादा फेवरेबल होगा। लेटराइट सॉइल पेडी के लिए, एलुवियल सॉइल जिसे जलोढ़ मिट्टी कहते हैं मेज़ के लिए, ब्लैक सॉइल कॉटन के लिए। एलिमिनेशन वगैरह भी आप लगा सकते हैं। तो ये आपके ऑप्शंस हैं। नाउ देखिए आंसर की बात करते हैं तो पहला पेयर इनकरेक्टली मैच क्यों है? क्योंकि जो लेटेराइट सॉइल है वे उन एरियाज में डेवलप होती हैं जिनमें काफ़ी ज़्यादा तापमान और काफ़ी ज़्यादा वर्षा होती है। मैंने सॉइल्स पर एक अलग से वीडियो बनाई है और उसमें इन सभी कंसेप्ट्स को काफ़ी अच्छे से कवर किया है। आप सॉइल्स लिखिए और हमारा चैनल का नाम लिखिए facets of UPSC YouTube के अंदर, आपको उस आपको उस वीडियो में सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो लेटेराइट सॉइल जैसा कि मैंने बताया उन एरियाज में जिनमें ज़्यादा तापमान है और ज़्यादा रेनफॉल है। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रेनफॉल जब होती है तो लीचिंग देखने को मिलती है। और इस लीचिंग से, इस लीचिंग का बेसिकली मतलब ये है कि जितने भी इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं जो मिट्टी में घुले हुए हैं, जैसे लाइम, सिलिका, ये सारी चीज़ें निक्षालित हो जाती हैं, यानी ज़मीन के नीचे चली जाती हैं। और इस कारण से सॉइल्स जो हैं उनमें आयरन ऑक्साइड, एल्यूमिनियम, ये जो हैवियर कंपाउंड है जो नीचे लीच लीच डाउन नहीं हो पाए हैं वो बच जाते हैं मिट्टी में। इस वजह से कल्टीवेशन करना मुश्किल होता है लेटराइट सॉइल में, और ब्रिक्स वगैरह के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है लेटराइट सॉइल। एलुवियल सॉइल जैसा कि आपने सुना है ये बेहतर सॉइल्स में एक है और एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी अच्छे हैं। और ये जो सॉइल है इनकी का, इनमें काफ़ी ज़्यादा कल्टीवेशन होती है। Rice, wheat, sugar cane, almost सभी तरह के क्रॉप जो हैं ये कल्टीवेट किए जाते हैं जलोढ़ मिट्टी में। जलोढ़ में भी दो तरह की हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन कौन सी हैं। काली मिट्टी की बात करें तो रेगुर सॉइल भी कहा जाता है, ये बहुत बार आपने सुना होगा, या फिर काली कपासी मिट्टी कहते हैं, यानी कॉटन, ब्लैक कॉटन सॉइल भी कहते हैं। ये सारी चीज़ें NCERT में है, आपने पढ़ा भी होगा। और कॉटन तो उगता ही है, इसके अलावा ज्वार, लिनसीड, ये चीज़ों ये चीज़ें, इसके अलावा Virginia tobacco, castor, sunflower, millet, इन चीज़ों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है ब्लैक सॉइल। तो लेटेराइट सॉइल हमने देखा, डिफिकल्ट है कल्टीवेशन करना। एग्री एलुवियल सॉइल, हाँ बिल्कुल मेज वगैरह है। ब्लैक सॉइल तो कॉटन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ये भी आसान सवाल है, ऑप्शन है यहाँ पे सही आंसर होगा टू एंड थ्री ओनली।
आगे बढ़ते हैं, नॉर्दर्न प्लेन के बारे में आपको बताना है, कुछ टाइप दिए गए हैं और उसके फीचर्स के आधार पर मैच करना है। पहला देखिए भाबर है, भाबर में कहा जा रहा है सैंडबार्स हैं, मिएंडर्स जो विसर्पण होते हैं, ये बेसिक NCERTs में ये टर्म्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ऑक्सबो लेक, ऑक्सबो लेक भी आपने सुना होगा, गोखुर झील जिन्हें कहते हैं। असल में जब नदियां काफ़ी ज़्यादा विसर्पण करती हैं यानी घूमती हैं तो कुछ हिस्सा जो है ये लेक का रूप ले लेता है। और तराई देखिए अगला, मार्सी और स्वैम्पी कंडीशन यानी दलदली क्षेत्र। खादर की बात करें तो क्या इनमें हैवी मटेरियल जैसे रॉक, बोल्डर, इन चीज़ों के डिपॉजिट्स देखने को मिलते हैं। ये हैं आपके ऑप्शंस, आंसर करिए फिर इस क्वेश्चन को दोबारा देखिए। ये है वन टू और ये है तीसरा। देखिए इसके आंसर की बात करें तो एलुवियल प्लेन जो है नॉर्दर्न इंडिया के, इनमें भाबर रीजन देखने को मिलता है जो कि एक नैरो बेल्ट है और ये पैरेलल है शिवालिक फुटहिल्स के। हिमालयन सिस्टम अगर आपने पढ़ा है तो शिवालिक के बारे में आपने जरूर सुना होगा। और इस वजह से क्या होता है, हैवी मटेरियल का डिपोजिशन देखने को मिलता है, रॉक, बोल्डर्स, इन चीज़ों का स्ट्रीम में और उन रिवर्स में जो माउंटेनियस एरिया से आ रही हैं। और कई बार जो है स्ट्रीम भी डिसअपियर कर जाती हैं। तो आपको याद होगा हमने जब सीडीएस का क्वेश्चन डिस्कस किया था प्रीवियस ईयर का, तो भाबर पर सवाल आया था कि किस तरीके से जो, और ये मैंने आपको काफ़ी डिटेल में समझाया भी था कि किस तरीके से कई जगहों पे जो, अ, स्ट्रीम है वो डिसअपियर कर जाती है। इसी भाबर बेल्ट के नीचे तराई बेल्ट देखने को मिलता है जहाँ पे जो स्ट्रीम रिवर्स हैं ये दोबारा री इमर्ज करती हैं। देखिए ये चीज़ें समझना बहुत आसान है, अगर आप इन्हें मैप से समझेंगे इमेजेस के माध्यम से तो काफ़ी आसान होगा। और आप मेरी सॉइल्स वाली वीडियो देखिए, आपको काफ़ी आसानी से ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी, बिकॉज मैंने मैप वगैरह की मदद से काफ़ी अच्छे से इन चीज़ों को एक्सप्लेन किया था। तो होता क्या है, तराई बेल्ट, अ, तराई बेल्ट के साउथ में अगर आप देखें, भाबर के साउथ में तराई बेल्ट में अगर आप देखें तो स्ट्रीम और रिवर जो है जो कि, अ, डिसअपियर हो गई थी वो री इमर्ज कर जाती हैं। और इसके बाद देखिए क्या होता है, इस वजह से मार्सी और स्वैम्पी कंडीशन बन जाती है, यानी दलदली क्षेत्र देखने को मिलते हैं। और तराई बेल्ट में चूंकि ये एरियाज में मार्सी स्वैम्पी कंडीशन है, नेचुरल वेजिटेशन काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करती हैं और एक वेराइड वाइल्ड लाइफ देखने को मिलता है। खादर की अगर बात करें तो जैसा कि आपको पता है, हालांकि ये मैंने क्वेश्चन ही पूछा था बट चलिए कोई नहीं, एलुवियल सॉइल के जो मैंने दो टाइप पूछे थे तो भांगर और खादर आपने सुना होगा। भांगर को भंगार से एसोसिएट करके old soil, old alluvial soil आप याद रखेंगे, और खादर क्या है, न्यू एलुवियल डिपॉजिट है। और ये कहाँ देखने को मिलेंगे, तो तराई बेल्ट के ही साउथ में। अच्छा चलिए आप कमेंट बॉक्स में बांगर और खादर के बीच कुछ मेजर डिफरेंसेस बता दीजिए। ये सारी चीज़ें आप नाइन्थ क्लास की NCERT से पढ़ सकते हैं। तो भाबर इस तरीके की कोई बात नहीं है ना, ऑक्सबो लेक का कोई सवाल नहीं है, मिएंडर क्यों करेंगी रिवर्स भाबर वाले एरियाज में, तो ये गलत है। तराई, हाँ तराई में बिल्कुल सही बात है, मार्सी स्वैम्पी कंडीशन तो होते ही है। खादर की अगर बात करें तो क्या रॉक बोल्डर्स का डिपोजिशन हमने देखा? बिल्कुल नहीं, कोई सवाल ही नहीं है। रॉक बोल्डर्स का डिपोजिशन कहाँ पे देखने को मिलेगा? ये देखने को मिलेगा भाबर में।
तो इस कारण से पहला गलत है, तीसरा भी गलत है। अगर हम इन्हें एलिमिनेट करें तो केवल ऑप्शन बचता है हमारा ऑप्शन बी टू ओनली। तो इन चीज़ों को आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, भांगर, खादर, इसके बाद भाबर, ठीक है, इन टर्म से आपको को-, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बिकॉज काफ़ी सारे क्वेश्चन आए हैं, बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए। अगला सवाल देखिए फिलहाल, which of the following hills range depict the radial form of drainage pattern. तो ये ड्रेनेज पैटर्न पर मैं बार बार क्वेश्चन कवर करता हूँ बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑप्शन देखिए, Nilgiri hill, Kumaon hill, Sahyadri hill, Amarkantak range. देखिए रिवर जब फ्लो करती है तो इसके साथ और भी कई सारे ट्रिब्यूटरीज रिवर होते हैं, तो इनको मिला करके जो पैटर्न बनता है वही ड्रेनेज पैटर्न कहलाता है। अलग अलग तरीके के ड्रेनेज पैटर्न है, लेकिन मोस्टली आपसे डेंड्रिटिक, ट्रेलिस, सेंट्रीपीटल एक होता है और एक रेडियल, इन्हीं से ज़्यादातर सवाल बनते हैं। एक एनुलर टाइप भी होता है, ये भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, तो इनसे ही क्वेश्चन बनेगा। फिलहाल आप समझ लीजिए, बस इनके वो आपको ध्यान हो कि, अ, कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं, तो एग्जाम्पल पर ही बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। फिलहाल देखिए रेडियल को अच्छे समझ लीजिए। रेडियल में क्या होता है, कोई हिल वगैरह है और इससे चारों तरफ से जो रिवर्स हैं ये बाहर निकल रही हैं, तो ये रेडियल होता है। इसी के ठीक उल्टे सेंट्रीपीटल होता है। सेंट्रीपीटल मतलब सेंटर की ओर, यानी एक कोई पॉइंट है और इसी पॉइंट की ओर रिवर्स जो है चारों तरफ से वाटर अपना डिस्चार्ज कर रही है, तो वो सेंट्रीपीटल होता है। ध्यान रखिएगा, दोनों के बीच कंफ्यूज मत होइए क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया, तो इसे अच्छे से क्लियर कर लीजिए। सो कुमायूं और नीलगिरी जो हैं इनमें एन्युलर ड्रेनेज पैटर्न, अभी जो मैंने आपको इमेज में दिखाया उस तरीके का, तो इन इस तरीके के पैटर्न में क्या होता है कि रेडियल स्ट्रीम डेवलप हो जाती है सब्सिक्वेंट ट्रिब्यूटरीज की, जिससे एक सर्कुलर ड्रेनेज देखने को मिलता है। ये इमेज देखिए, आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। ये वाला है एन्युलर। तो हर रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, ये जब मिक्सअप हो रही थी इस तरीके से सर्कुलर ये बन जा रहा है। तो इनके एग्जाम्पल्स आप नोट डाउन कर लें, ये कुमायूं है और नीलगिरी में इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलेगा। आगे देखिए, तो ये ऑप्शन में था ना हमारे कुमायूं और नीलगिरी, ठीक है, तो ये दोनों तो गलत हो गए बिकॉज इनमें किस तरीके का पैटर्न है, एन्युलर पैटर्न। एन्युलर की इमेज आपने देखी। हाँ, अब अगला देखिए ऑप्शन सी की बात करते हैं। तो ऑप्शन सी इसलिए गलत है बिकॉज जो सह्याद्री हिल है इसमें डेंड्रिटिक ड्रेनेज पैटर्न देखने को मिलता है। डेंड्रिटिक मतलब ये देखिए पेड़ की शाखा की तरह ये देखने को मिलेगा, ये है डेंड्रिटिक। तो एग्जाम्पल बस आप ध्यान में रखेंगे तो क्वेश्चन एग्जाम्पल से ही पूछे जाते हैं। इसके बाद देखिए रिवर कृष्णा का एग्जाम्पल आप रख सकते हैं। ऑप्शन डी की बात करें तो ये बिल्कुल सही है, जब रिवर ओरिजिनेट करती है एक हिल से और फ्लो करती है सभी डायरेक्शन में, तो ये कैसा पैटर्न है, रेडियल, ठीक है। इसी के उल्टे सेंट्रीपीटल है, जब एक पॉइंट में सभी रिवर्स आकर के अपने वाटर को डिस्चार्ज करती है तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है सेंट्रीपिटल। लेकिन रेडियल में क्या होगा, रेडियल में कोई हिल वगैरह है, लेट सपोज ये हिल है, तो इसके चारों तरफ से रिवर जो है ये बाहर निकलेंगी। तो इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, नर्मदा, सोन, महानदी, ये ओरिजिनेट होती है अमरकंटक रेंज से, अलग अलग डायरेक्शन में फ्लो, अलग अलग डायरेक्शन में फ्लो करती हैं। ये काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है रेडियन का। इसके अलावा और भी दो एग्जाम्पल हैं, इससे हर हाल में नोट डाउन कर लें। अभी गिरनार हिल यानी जिसे गिर हिल्स भी कहा जाता है, अभी इस पर जम्मू कश्मीर पीएससी में क्वेश्चन पूछा गया और क्वेश्चन बहुत सिंपल था। सिंपली आपसे ये पूछा गया था कि बताइए कौन सा जो एग्जाम्पल है ये रेडियल का पैटर्न, रेडियल पैटर्न का एग्जाम्पल है। और चूंकि NCERTs में अगर देखें तो डायरेक्टली यही है एग्जाम्पल्स में, यानी अमरकंटक रेंज वाली, बट वो ऑप्शन में था नहीं तो बाकी ऑप्शन से फिर कन्फ्यूजन बढ़ जा रही थी। तो ध्यान रखिएगा फिर इसे कि गिरनार हिल्स जो है और जो मिकिर हिल्स हैं, मिकिर हिल्स कहाँ है, असम में है। तो इनमें जो है ये एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे किनके, रेडियल के, रेडियल ड्रेनेज पैटर्न के, यानी एक हिल है और चारों तरफ से रिवर निकल रही है। तो इंडियन ज्योग्राफी के नेक्स्ट पार्ट में और भी हम काफ़ी सारे कंसेप्ट्स को कवर करेंगे। फिलहाल आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या ये सीरीज़ हेल्पफुल है। नेक्स्ट आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं यह भी लिख सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और देखिए शेयर करें, शेयर करने से मुझे भी काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा। मिलते हैं जल्द ही नए लेक्चर में। धन्यवाद।